राइपुर में भाजपा प्रदेश अध्यक चरुण साव ने सरकारी अस्पतालों में स्वास सुधाओं को लेकर बड़ा बयान दिया है साव ने कहा कि मुख्यमंत्री और स्वास्त मंत्री के सियासी दंगल ने स्वास सेवाओं को बधाल कर डाला है कांग्रेस शाशनकाल में समुचित इलाज के प्रभाव में प्रदेश में 25,000 शिशू की मौत हो चुकी है आखिर राज्य सरकार इलाज के अभाव में हो रही मौतों की जिम्मेदारी से कब तक पलड़ा ज़ाड़ेगी उन्होंने कहा कि राज्य सरकार से लेकर सदन तक केवल जूट बोल रही सरकार ने वादा खिलाफी के किर्टीमान रच दिये हैं कांग्रेस पालिटी का इतिहास हमेशा से जूटे वादे और जूटे गोस्ना का रहा है चत्किरगण में भी हम लगातार इस बात को देख रहे हैं कि जन गोस्ना पत्र में किये हुए वादों को पूरा करने से मुकरने का कांग्रेस पालिटी की सरकार लगातार कर रही है एक तरफ जहां जन गोस्ना पत्र के एक भी वादे आज पुरे नहीं हुए है वहीं दूतरी वोर विधात सभा में टीस सिह देव जी के किये हुए घोषना कि हम प्रदेश के सभी सरकारी अस्पतालों को केस्लेस कर देंगे निसूर कर देंगे सारी जहांच और इलाज निसूर करेंगे उस वादे से भी मुक्यमंद्री भुपेज बगेल जी ने मुकरने का कान किया है